Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 22nd of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 22 जनवरी 2023 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है मेडागास्कर को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन के बारे में कल के वीडियो में भी हमने चर्चा की थी, साथ ही साथ में पहले भी मैं इसके बारे में डिस्कशन कर चुका हूँ, तो आप सभी लोगों को इसका सही उत्तर देना ही होगा। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following is not a member of Gulf Cooperation Council. जो हमारे पास में एक बॉडी है जीसीसी नाम की, यानी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल इसकी फुल फॉर्म है। तो इसको लेकर यहाँ पे चार अलग अलग देशों के नाम दिए गए हैं ऑप्शन में, और पूछा यह गया है कि इनमें से कौन सा एक कंट्री है जो कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का मेंबर नहीं है। ऑप्शन ए बोलता है Iran, option B Saudi Arabia, option C Oman या फिर ऑप्शन डी कुवैत। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बाकी जो आज का थंबनेल वाला आर्टिकल है ना, इसको मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूँगा। वहाँ पर मैं आपको उस टेक्नोलॉजी के बारे में बताऊँगा जो कि आने वाले समय में गूगल के लिए एक खतरा पैदा कर सकती है। तो उसको लेकर कई सारे आर्टिकल्स, एडिटोरियल्स पब्लिश हुए हैं, वो सब मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है। फिलहाल अगर आज के फ्रंट पेज पर आते हैं हम लोग, तो सबसे पहला आर्टिकल निकल कर आता है ये वाला। इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर वन हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर से लिंक कर पाओगे। बात क्या की जा रही है, हमारी केंद्र सरकार ने डिसाइड किया है कि असम के जो चाइदेरो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर ना एक अहोम बरियल साइट है। अहोम बरियल साइट मतलब यहाँ पर ये अहोम किंगडम को बिलोंग करा हुआ साइट है। अब ये बरियल साइट क्या होता है, एक ऐसा एरिया ऑफ लैंड जहां पर डेड बॉडीज़ को उस समय दफनाया जाता होगा, है ना। तो डेड बॉडीज़ को बरी किया जाता होगा, ये बेसिकली यहाँ पर बरियल साइट कहलाता है। तो ये जो अहोम बरियल साइट है ना, इसको आने वाले समय में एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस देने के बारे में चर्चा की जा रही है। हमारे केंद्र सरकार ने डिसाइड किया है और बोला है कि इस साल हम इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस देने की कोशिश करेंगे, स्टेटस बेसिकली दिलवाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर इस पर्टिकुलर साइट को नॉमिनेट भी कर दिया गया है, ये बात इस आर्टिकल के अंदर बताई गई है।
दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी है कि अगर हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की, तो इस प्रकार से जो कल्चरल हेरिटेज वाली कैटेगरी होती है ना, इसमें अभी तक वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस किसी भी चीज़ को नहीं मिला है। तो पहली बार ऐसा होगा, अगर इसको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल जाता है तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में एक पहला ऐसा कल्चरल हेरिटेज ये कैटेगरी के अंदर आने वाली साइट होगी जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर में कवर की जाएगी। ये बात क्लियर हो गई। उसके बाद हमारे पीएम मोदी ने इस साइट के बारे में मेंशन किया, अहोम किंगडम के बारे में बताया। उन्होंने यहाँ पर बोला कि जो ये चराईदेव मैदान है ना, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है मिडिवल पीरियड को, यानी कि लगभग थर्टीन्थ और से लेकर नाइनटीन सेंचुरी सी के आसपास की यहाँ पे बात कर रहे हैं, उस टाइम पीरियड को यहाँ पर ये बिलोंग करता है। जो असम के अंदर अहोम कम्युनिटी हुआ करती थी, वहाँ पर बेसिकली बरियल ट्रेडिशन चला करता था, यानी कि इस प्रकार से डेड बॉडीज़ को बरी किया जाता था, दफनाया जाता था। ठीक है, तो उस समय पर ये साइट बनाई गई थी, तो इसको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग देने के बारे में मांग की जा रही है कि इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट टैग मिलना चाहिए। फिर उसके बाद आर्टिकल में थोड़ा सा अहोम्स के बारे में बताया गया है, चर्चा कर लेते हैं। देखो, अहोम ने रूल किया था लगभग 600 साल तक, 600 साल तक यहाँ पर इन्होंने रूल किया था असम के अंदर में। बट बाद में यहाँ पर फिर ब्रिटिशर्स ने असम को कब्जा लिया था 1862 के अंदर, सॉरी 1826 में। नाउ ये जो पर्टिकुलर रीजन है, यानी कि चराईदेव की जो हम बात कर रहे हैं, ये गुवाहाटी से लगभग 400 किलोमीटर ईस्टर्न साइड में नज़र आता है। ठीक है, और ये उस समय पर अहोम डायनेस्टी का कैपिटल हुआ करता था, अहोम डायनेस्टी। ठीक है, ऐसी डायनेस्टी जिसको यहाँ पे फाउंड किया गया था चाओ लुंग सिउ खा पा के थ्रू 1253 में। तो ये बात यहाँ पर बेसिकली अलग से एक फैक्चुअल डेटा दिया गया है। ये आर्टिकल मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा, पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा। इन फैक्चुअल डेटा को थोड़ा-थोड़ा एक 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 लाइन में नोट कर सकते हो, आपको डायरेक्टली वो हेल्प करेगा। ये बात क्लियर हो गई। अब थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर आर्टिकल के डेटा को बैकग्राउंड डेटा से लिंक करेंगे, यानी कि जो हमारा स्टैटिक पोर्शन होता है जहाँ से सवाल बनेगा ना, अब थोड़ा सा उसके बारे में चर्चा करेंगे। पहली चीज़ तो यहाँ पे डिस्कस करेंगे ये, ये जो यूनेस्को का टैग है ना, ये आखिरकार है क्या। देखो, यूनेस्को की फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इस पर्टिकुलर बॉडी को बनाया गया था 1945 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस के अंदर देखने को मिल जाता है। यूनेस्को के ऐसे ही अलग-अलग और भी इनिशिएटिव और प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं। आप थोड़ा-थोड़ा आइडिया रखना इसके बारे में, क्योंकि डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि ये पर्टिकुलर प्रोग्राम किसके थ्रू चलाया जाता है। तो man and biosphere programme, world heritage programme, global geo park network, network of creative cities, फिर atlas of world language in danger. ये जो पर्टिकुलर पूरे के पूरे प्रोग्राम्स हैं, ये सारे के सारे यूनेस्को चलाता है, यूनेस्को के ही इनिशिएटिव है, ध्यान रखना। बाकी यूनेस्को के अंदर में दो लिस्ट आती हैं, एक होती है टेंटेटिव लिस्ट और फिर उसके बाद में इस टेंटेटिव लिस्ट से प्रमोट होकर बेसिकली आगे, मतलब इस टेंटेटिव लिस्ट के अंदर जिस भी जगह को हम रखते हैं ना, फिर उसको आगे नॉमिनेट किया जाता है ताकि उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल जाए। देखो मैं आपको समझाता हूँ टेंटेटिव लिस्ट का कॉन्सेप्ट आखिरकार क्या है। देखो अगर आपको कोई भी अपना कल्चरल हेरिटेज है, ठीक है, कोई भी यहाँ पर ऐसा विश्व धरोहर स्थल है, ठीक है, जिस आप मांग चाहते हो विश्व धरोहर स्थल की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के टैग की चाहते हो मांग कि हाँ इस पर्टिकुलर एरिया को ये टैग मिलना चाहिए, तो उसके लिए पहले उस पर्टिकुलर साइट को टेंटेटिव लिस्ट के अंदर रखा जाता है कुछ टाइम तक और वहाँ पर उसको कंसीडर किया जाता है। फिर बाद में उसका एक फाइनल नॉमिनेशन होता है और जैसे यहाँ से टेंटेटिव लिस्ट से नॉमिनेट हो जाएगा वो पर्टिकुलर साइट, तब जाके यहाँ पे उसको वर्ल्ड हेरिटेज का जो सेंटर है वहाँ पे उसको भेजा जाता है। देन उसके बाद वहाँ से अप्रूवल मिलने के बाद में वो एरिया वर्ल्ड हेरिटेज साइट के टैग को लेने के लिए कैपेबल हो पाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। बाकी ये यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट है क्या, यानी कि हम मांग ये कर रहे हैं कि अहोम का जो ये चराइदेव मैदान है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट टैग मिल जाए, तो ये है क्या, वर्ल्ड हेरिटेज साइट होता क्या है? इसको हम हिंदी में विश्व धरोहर स्थल बोलेंगे। तो यहाँ पे दुनिया भर में एक ऐसे इंपॉर्टेंट जो भी स्थल हैं, जो भी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं ना, इनको एक पहचान मिल जाती है जब यूनेस्को उन पर्टिकुलर एरिया को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग देता है। अब ऐसे टैग नहीं मिलता है, बेसिकली उस एरिया की अपने आप में एक स्पेशलिटी होनी चाहिए, उसका अपने आप में एक फिजिकल सिग्निफिकेंस होना चाहिए, उसका अपने आप में एक इतिहास होना चाहिए। जैसे यहाँ पे हम लोग बात करें अहोम्स के, तो अहोम्स का बहुत पुराना इतिहास है, तो उस एरिया का अपने आप में इंपॉर्टेंस हो, उसका स्पेशल कल्चर हो, उसकी काफ़ी सारी स्पेशलिटीज़ हो, देन उसके बाद में यहाँ पर उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के टैग को हम लोग लेने के लिए आगे अप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो ये लिस्ट होती है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की, इसको मेंटेन कौन करता है? इस पूरे साइट को मेंटेन किया जाता है एक international world heritage site programme के थ्रू, और इस प्रोग्राम को यहाँ पर चलाती है हमारी एक कमेटी जिसका नाम है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी। अब हम लोग थोड़ा साइट्स के बारे में डिस्कस करते हैं, दुनिया भर में इस प्रकार की कितनी साइट्स हैं। तो दुनिया भर में इस प्रकार के आपको 1100 स्थल देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। और ये जो 1100 स्थल हैं, ऐसा नहीं किसी एक देश के हैं, 167 मेंबर कंट्रीज़ हैं, एक सौ सड़सठ कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। 167, 167 जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उन कंट्रीज़ से यहाँ पर ये 1100 साइट्स, 1100 स्थल यहाँ पे बिलोंग करते हैं, जिसको यहाँ पे यूनेस्को की लिस्ट के अंदर रखा गया है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो आपका एक सवाल होगा कि जब यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर साइट को यूनेस्को की लिस्ट में रख दिया जाता है तो क्या उसको हटाया भी जा सकता है? हाँ, हटाया भी जा सकता है। ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि साल 2021 में जो लिवरपूल है, लिवरपूल क्या है, एक मैरीटाइम मर्सेंटाइल सिटी है, एक शहर जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर में है। इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में रखा गया था, लेकिन इसको रिसेंटली डिलीट करा है। साल 2021 में हमने इस लिस्ट से निकाल दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब वो उतनी वैल्यूज़ फॉलो नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना। जो यहाँ पर गाइडलाइंस होनी चाहिए थी उन चीज़ों को लेकर वो यहाँ पर फॉलो नहीं कर पा रहा है। अब वहाँ पे और ज़्यादा लॉस देखने को मिल रहा है। एक समय पर वो एरिया था जिसमें उसके इतिहास को हम बचा रहे थे, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे थे, बट अब वहाँ पर चीज़ें बिगड़ती जा रही हैं, तो उसको वहाँ से उस लिस्ट से निकाल दिया गया। और ऐसे ही साल 2007 में यूनेस्को पैनल ने एक और चीज़ को डिलिस्ट किया था जिसका नाम है Arabian oryx sanctuary. Arabian oryx sanctuary basically Oman के अंदर में है, तो इसको पहले यूनेस्को की लिस्ट में डाला गया था, बाद में इसको हटा दिया गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे उस एरिया को कोई प्रोटेक्शन दे ही नहीं रहा था, वहाँ पे लगातार जो एरिया है वो डिग्रेड होता जा रहा था, है ना, लगातार उस हैबिटेट को वहाँ पे ख़राब किया जा रहा था, जानवरों की हंटिंग हो रही थी, तो इस वजह से उसको भी लिस्ट से यहाँ पे निकाल दिया गया।
ऐसे यहाँ पर एल्बे वैली जो है कहाँ पर है, ड्रेसडेन जर्मनी के अंदर में, इसको भी यहाँ पर साल 2009 के अंदर यहाँ पे क्या करा गया, बाहर निकाल दिया गया। तो डिलिस्ट करने का भी प्रोविज़न है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अगर किसी पर्टिकुलर एरिया को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल जाए तो उसको लिस्ट से नहीं निकाल सकते, ऐसा नहीं होता, निकाल भी सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। बाकी इंडिया के अंदर साइट्स की बात करें तो इसको यहाँ पर देखना, इंडिया के अंदर वैसे लगभग 3691 जो मॉन्यूमेंट्स हैं और साइट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। जो स्मारक हैं और जो स्थल हैं वो लगभग 3691 के आसपास हैं, ऐसा बताया जाता है, जिसमें से जो 40 हैं इनको वर्ल्ड सॉरी इनको यूनेस्को के अंदर वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिला हुआ है, ठीक है। जो 40 इसमें से जो 40 मॉन्यूमेंट्स और साइट्स हैं ना वो लगभग यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वाले टैग के अंदर में आती हैं, ध्यान रखना, जिसमें से जैसे ताजमहल हो गया, अजंता केव्स और एलोरा केव्स हो गई, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंदर में इनको रखा जाता है, ठीक है। और वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में ना अलग अलग साइट्स आती हैं, जैसे एक होता है नेचुरल साइट्स, है ना, प्रकृति के तौर पर जो हम लोग को यहाँ पर एक स्थल मिला हुआ है। नेचुरल साइट के अंदर भी हमारा एक साइट है जिसको टैग मिला हुआ है, वो है काजीरंगा नेशनल पार्क। असम के अंदर काजीरंगा नेशनल पार्क है जिसको यहाँ पे नेचुरल साइट का टैग मिला हुआ है, ध्यान रखना। तो आप कहोगे सर एक मिनट, आपने अभी थोड़ी देर पहले ये बोला था कि असम के अंदर यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में पहला एक ऐसा साइट होगा जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल रहा है। नहीं, ये मैंने बोला था पहला कल्चरल, ठीक है ना, कल्चरल हेरिटेज साइट होगा। तो कल्चरल हेरिटेज साइट्स अलग होता है, नेचुरल हेरिटेज साइट अलग है। नेचुरल हेरिटेज साइट में हमारा national park, wild life sanctuary, ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये पहला कल्चरल हेरिटेज साइट होने वाला है असम के अंदर, अगर इसको यहाँ पे टैग मिलता है तो, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो नेचुरल साइट में ऑलरेडी काजीरंगा काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम में है उसको रखा गया है। बाकी आप देखोगे इंडिया का जो चालीसवां यानी कि फोर्टीएथ जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो क्या है, हड़प्पन सिटी ऑफ धोलावीरा, जो कि गुजरात के अंदर में है, ठीक है ना। तो ये बेसिकली धोलावीरा जो गुजरात के अंदर में, इसको यहाँ पे इंडिया के चालीसवें वर्ल्ड हेरिटेज साइट में रखा गया, चालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग इसको मिला था। बाकी थर्टी नाइन नंबर पर कौन सा था, तो थर्टी नाइन नंबर पे है रमप्पा टेम्पल जो कि तेलंगाना के अंदर में है। ये इंडिया का thirty nine world heritage site है। बाकी मैंने आपको बताया, देखो तीन प्रकार की साइट्स होती हैं, एक तो होता है कल्चरल हेरिटेज साइट्स, है ना, एक होती है यहाँ पर नेचुरल हेरिटेज साइट्स, ये आप समझ चुके हो, फिर एक होती है लास्ट में mix world heritage sites. Mix world heritage sites में मतलब इन दोनों ही चीज़ों का मिक्सचर होता है, कल्चरल प्लस नेचुरल। तो मिक्स वर्ल्ड हेरिटेज साइट की कैटेगरी भी होती है। तो क्वेश्चन यह है कि क्या भारत की कोई ऐसी साइट है जो कि मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर में आती है? हाँ, वो है Kanchenjunga national park, Khangchendzonga national park आपको देखने को मिलेगा सिक्किम के अंदर में। इन स्पेलिंग थोड़ी सी आपको अजीब सी देखने को मिलेगी। इसको यहाँ पे इंडिया का फर्स्ट और only mixed world heritage site का टैग मिला हुआ है। तो भारत का इकलौता मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। बाकी साल 2022 के अंदर जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है ना, इन्होंने कई सारे और भी जैसे कि होयसला टेम्पल्स आपको देखने को मिल जाएंगे, इनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट देने के बारे में चर्चा की है। कई सारे और भी जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, कई सारी और भी स्मारक और साथ ही साथ में स्थल हैं, उनको हम लोगों ने अभी टेंटेटिव लिस्ट के अंदर रखा गया है, है ना। अभी लगभग एक साल तक उनको कंसिडर किया जाएगा, देखा जाएगा, फिर बाद में उनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिलेगा। बाकी इस साल मांग यहाँ पे की जा रही है कि हम लोग असम के चराईदेव मैदान को भी जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इसको टैग दिलवाएंगे।
बाकी देखो लगभग 52 साइट्स, 52 स्थल आपको ऐसे देखने को मिलेंगे हमारे देश भर में जिनको अभी नॉमिनेट किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट स्टेटस के लिए, और कोशिश है कि यहाँ पर इन सबको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिले, दुनिया भर में यहाँ पर उसके बारे में फिर लोग जानने लगेंगे। बात क्लियर हो गई, ये आपने समझना होगा। तो इतना समझ में आ गया ना, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये सब हमारे इस आर्टिकल का पार्ट वन है जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको बैकग्राउंड डेटा को लिंक करना होता है। अब इसका पार्ट टू पे आते हैं। ये तो आपने यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट क्या होती है ये सब कुछ यहाँ पे समझ लिया। इसका पार्ट टू ये है अहोम। अहोम किंगडम आखिरकार क्या था इसके बारे में भी आपको यहाँ पर जानना होगा, ठीक है। तो अहोम किंगडम के बारे में आओ थोड़ा सा हिस्ट्री के टॉपिक को भी कवर करते हैं। अहोम किंगडम यहाँ पर एक ऐसा किंगडम था बेसिकली एक जिसको फाउंड किया गया था चौलुंग सुकापा के थ्रू, ठीक है। जब भी स्पेलिंग का फ़र्क दिखता है जगह जगह पर आपको देखने को मिलेगा। तो थर्टीन सेंचुरी के रूलर थे जिन्होंने इस पूरे अहोम किंगडम को फाउंड किया था, और इस अहोम किंगडम मैंने आपको बताया 600 साल तक असम के ऊपर रूल किया था। बाद में ब्रिटिशर्स ने इस असम के ऊपर कब्जा कर लिया था 1826 में, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। बाद में अहोम किंगडम के अंदर पॉलिटिकल सेटअप की बात करें तो इन्होंने यहाँ पर एक नया स्टेट क्रिएट किया था, एक नया तरीका लेकर आया था। जो पुराना का पुराना पॉलिटिकल सिस्टम हुआ करता था, भूयांस का लैंडलॉर्ड वाला सिस्टम हुआ करता था, उसको यहाँ पे इन्होंने ख़त्म कर दिया था, ठीक है। अहोम यहाँ पर डिपेंडेंट थे किसके ऊपर, फोर्स्ड लेबर के ऊपर, ठीक है। जो लेबर हुआ करती थी उनके ऊपर यहाँ पे ज़्यादा डिपेंडेंट हुआ करते थे, जिनके ऊपर जोर दिया जाता था काम करने के लिए, और इनको हम लोग यहाँ पर पाइक्स के नाम से भी जानते थे। ये पॉलिटिकल सेटअप हुआ वहाँ पर। अब उस समय की सोसाइटी के बारे में बात करें तो अहोम सोसाइटी दो एरियाज़ में डिवाइड की गई थी। तो एक थी यहाँ पर क्लान और एक खेल। ये दो चीज़ों के अंदर ये पूरा का पूरा सोसाइटी डिवाइडेड था। खेल की जब हम लोग बात करते हैं तो जो खेल वाला एरिया हुआ करता था वो अक्सर यहाँ पे कंट्रोल किया जाता था कई सारे गाँव के थ्रू, ठीक है। ये बेसिकली कई सारे गाँव को कंट्रोल किया करते थे। बाकी अहोम जो है ना अपने ट्राइबल गॉड्स जो हैं, है ना, जो ट्राइबल गॉड्स हुआ करते थे उनकी यहाँ पे पूजा करते थे। बाकी हिंदू रिलीजन को भी यहाँ पर एक्सेप्ट करते थे, आसमीज लैंग्वेज को भी यहाँ पर उन्होंने एक्सेप्ट किया हुआ था। बाकी जो अहोम किंग्स हैं इन्होंने कंप्लीट यहाँ पे अपना जो पूरा ट्रेडिशन चला रहा था, अपना जो यहाँ पर उनका कल्चर था, उनकी जो संस्कृति थी, उनको यहाँ पे पूरी तरह से नहीं छोड़ा इन्होंने। हिंदुइज्म को अडॉप्ट करने के बाद भी ये आपने ध्यान रखना है, ट्राइबल गॉड्स की यहाँ पर ये पूजा हमेशा से करते आए हैं। बाकी मिलिट्री स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी की अगर हम लोग बात करें तो अहोम किंग ना, जो अहोम के उस समय के राजा हुआ करते थे, ये सुप्रीम कमांडर हुआ करते थे अपने मिलिट्री के। और आप देखोगे इनकी जो स्ट्रेटजी है ना वो थोड़ी सी यूनिक स्ट्रेटजी हुआ करती थी। इनकी यहाँ पर जो आर्मी हुआ करती थी, जो पाइक्स हुआ करते थे, वही मेन आर्मी हुआ करती थी। दो प्रकार के पाइक्स देखने को मिलेंगे, एक होता है सर्विंग और एक होता है नॉन सर्विंग, ठीक है। जो इनकी आर्मी हुआ करती थी उसमें इन्फेंट्री यानी पैदल चलने वाले यहाँ पर पूरा सेना हो गई, उसके बाद में नेवी हो गया, और यहाँ पे आर्टिलरी हो गई, एलिफेंट्री हाथी पे चढ़ने वाले हो गए, उसके बाद में घोड़े पर चलने वाले घुड़सवार हो गए, और जासूस भी रखा करते थे। तो ये पूरा का पूरा कॉन्टिजेंट हुआ करता था अहोम आर्मी का, ठीक है। कुछ वेपन्स का इस्तेमाल करते थे, वेपन्स जैसे कि यहाँ पर धनुष हो गया और तीर हो गया, उसके बाद में तलवार हो गई, देन यहाँ पर तोप हो गई, इन चीज़ों का यहाँ पर ये ज़्यादातर यूज़ किया करते थे एज अ वेपन। बाकी इनका एक मेजर स्ट्रैटेजी ये हुआ करती थी, अहोम क्या करते थे, जो इनका जासूस हुआ करता था उसको अपने दुश्मन के कैंप के अंदर भेज दिया करते थे और फिर वो जासूस क्या करता था, दुश्मन की स्ट्रेंथ को, उसकी ताकतों को अच्छे से स्टडी करता था। स्टडी करके बाद में वो सारी इन्फॉर्मेशन इनको देता था। तब ये अपने उस दुश्मन की स्ट्रेंथ के हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी को तैयार किया करते थे। इस बेसिस पर यहाँ पर इनका मिलिट्री स्ट्रेटेजी हुआ करता था। देन उसके बाद में जो अहोम सोल्जर्स थे ये गोरिल्ला फाइट के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थे। कभी कभी क्या होता था, ये अपने दुश्मन को अपने कंट्री में एंटर होने दिया करते थे, अपने एरिया में एंटर होने दिया करते थे। फिर उसके बाद में उसका कम्युनिकेशन काट देते थे। अब कम्युनिकेशन कट गया उसका, देन उसके बाद उसके ऊपर अटैक करते थे। ऐसी यहाँ पर स्ट्रेटजी भी रहा करती थी। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट किले देखने को मिलेंगे अहोम किंगडम्स के दौरान के, वो है यहाँ पर जैसे कि छमदारा हो गया, देन उसके बाद सरायघाट, देन यहाँ पर सिमलागढ़ हो गया, कलियाबार, कजाली, पंडू, ये आपको अलग अलग इंपॉर्टेंट फोर्ट्स देखने को मिलेंगे उस समय के। बाकी आप ये देखो, जब इन एरियाज़ की बात करते हैं ना तो अहोम की जब हम बात करते हैं तो एक बैटल बहुत चर्चा में आती है, जिसको हम लोग बैटल ऑफ सरायघाट के नाम से जानते हैं। जो बैटल ऑफ सरायघाट है ना, ये कहाँ पे लड़ी गई थी? ये ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे लड़ी गई थी गुवाहाटी में 1671 में। तो बैटल ऑफ सरायघाट के अंदर आप देखोगे एक अपने आप में एक नेवल बैटल थी ये, ठीक है ना, जो हमारी नेवी होती है उनके बीच में यहाँ पर ये बैटल हुई थी और अपने आप में एक ग्रेटेस्ट नेवल बैटल के कैटेगरी में रखा जाता है, क्योंकि यहाँ पर ये आप कह सकते हो ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे की गई थी। और दूसरा यहाँ पे अहोम्स की जीत हुई थी। किसको हराया था? अहोम्स ने मुगल्स को हराया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपने देखने को मिलेगी। बाकी आपको पता होगा लचित बोरफुकन जी का जो नाम है वो भी यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम आता है जब भी हम लोग अहोम्स की बात करते हैं, ठीक है। तो ये था यहाँ पे पूरा का पूरा डेटा। आई होप आपको एक क्लैरिटी मिल चुकी होगी। आते हैं अगले आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। फाइव के प्लस लाइक का टारगेट है उसने अचीव करना है और फटाफट यहाँ पर ये टारगेट आप अचीव करवा सकते हो। तो फाइव के प्लस लाइक्स को जल्दी जल्दी से पहुँचा दो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ पाओगे। अगले आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमारे पास में नहीं है, लेकिन एक पिक्चर है ये। अब इस पिक्चर में क्या क्या चीज़ें हैं? इस पिक्चर में दो चीज़ें हैं जो कि न्यूज़ में है और आपको उसके बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए। पहली चीज़ तो सांबर डियर, ये जो आपको दिख रहा है ना ये सांबर डियर है। साइंटिफिक जो इसका नेम है वो है रूसा यूनिकलर। अब होता क्या है यहाँ पर, ये सांबर डियर अभी कहाँ चल रहा है, कहाँ पे? अमराबाद टाइगर रिजर्व में, जो कि तेलंगाना के अंदर में है, ठीक है। ये रिजर्व कहाँ पर है? नल्लामला हिल्स में, ठीक है, जो कि तेलंगाना के अंदर आपको ये रिजर्व देखने को मिलेगा। और अभी ये रिजर्व लगभग टूरिस्ट के लिए ओपन होने वाला है। कब से ओपन होगा? 26 जनवरी से ओपन होगा, लोग यहाँ पे घूमने जा सकेंगे। तो इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो अमराबाद टाइगर रिजर्व इसके बारे में पढ़ना है। दूसरा यहाँ पे सांबर डियर के बारे में पढ़ना है, क्योंकि नेचुरल पार्क टाइगर रिजर्व को लेकर क्वेश्चन बनता है और जो जानवर न्यूज़ में रहते हैं उनको लेकर भी हर साल क्वेश्चन बनता है। तो पहले हम लोग अमराबाद टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कशन करेंगे।
अमराबाद टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? यह टाइगर रिजर्व आपको तेलंगाना के अंदर जो नल्लामला हिल्स हैं वहीं पर स्थित देखने को मिलेगा। ये इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व की कैटेगरी में आता है। सबसे पहला आपको देखने को मिलेगा वो है नागार्जुना नागार्जुना सागर श्री साइलम टाइगर रिजर्व, जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अंदर में है। उसके बाद में ये इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व की कैटेगरी में आता है। अब यहाँ पे ये जो पूरा एरिया है ना अमराबाद टाइगर रिजर्व, ये एक ट्राइब के लिए बहुत फेमस है और पता होगा इसको लेकर पहले क्वेश्चन बने कई सारे एग्जामिनेशन के अंदर में, वो है चेंचू ट्राइब। चेंचू ट्राइब यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। चेंचू ट्राइब के साथ साथ यहाँ पे अलग अलग प्रकार के जो जानवर हैं, प्लस यहाँ पे आप देख पाओगे कई सारी वैरायटीज़ की जो बर्ड्स हैं वो पाई जाती है। लगभग 300 से ज़्यादा वैरायटीज़ जो हैं उन बर्ड्स की पाई जाती हैं। कई सारे रेप्टाइल्स, हज़ारों इंसेक्ट्स यहाँ पे पाए जाते हैं, उनकी अलग अलग प्रजातियाँ पाई जाती हैं। दूसरा 600 से ज़्यादा अलग अलग जो पेड़ पौधों की प्रजातियाँ होती हैं वो भी यहाँ पर पाई जाती हैं। तो ये एरिया अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी चेंचू ट्राइब के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना। Chenchu tribe basically schedule tribe के अंदर में आते हैं। ये आपको आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, ओडिशा के अंदर देखने को मिलेंगे। ज़्यादा जो चेंचूज हैं वो कहाँ पे रहते हैं? आंध्र प्रदेश के नल्लामला फॉरेस्ट के अंदर में। और ये जो मैंने आपको अभी इस टाइगर रिजर्व के बारे में बताया ना, अमराबाद टाइगर रिजर्व, ये यहाँ पर चेंचू ट्राइब के लिए भी थोड़ा फेमस है, तो ध्यान में रखना है। तो पूछा जाता है इसके बारे में कौन सी ट्राइब के लिए फेमस है, तो चेंचू ट्राइब और अमराबाद टाइगर रिजर्व, ये दोनों यहाँ पर वर्ड ध्यान रखना, आपस में इंटरलिंक है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। जो चेंचू ट्राइब है ये चेंचू लैंग्वेज बोलते हैं, ये बेसिकली द्रविडियन लैंग्वेज फैमिली से भी बिलोंग करते हैं। मतलब एक ऐसी लैंग्वेज चेंचू लैंग्वेज जो कि बेसिकली द्रविडियन लैंग्वेज फैमिली से बिलोंग करने वाली भाषा है, इसको यहाँ पर ये बोलते हैं। आगे आते हैं, ये हमारा इस आर्टिकल का होता है पार्ट वन कवर, ठीक है। अब आते हैं पार्ट टू की तरफ, जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। बात आती है यहाँ पर सांबर डियर के बारे में। सांबर डियर को बेसिकली अभी वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि जो हमारा आईयूसीएन का रेड लिस्ट है। देखो यार, जितनी भी आपको ये नीचे छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन दिखाई पड़ रही है ना स्क्रीन पर, जो नीचे इन्फॉर्मेशन मिल रही है, मैं आपको बहुत सही तरीका बताने वाला हूँ। कल या परसों मैं आपको एक तरीके से पीडीएफ के अंदर ही वो बता दूंगा तरीका, जिसमें आप आराम से, मतलब किसी को परेशानी नहीं होगी, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप आराम से गेन कर पाओगे, ठीक है। तो एक आध दिन में मैं पीडीएफ के अंदर ही वो लिख दूंगा कि आप एडिशनल इन्फॉर्मेशन कैसे गेन कर पाओगे। फर्स्ट पीडीएफ में वो इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो उसके लिए परेशान ना होना। बाकी अभी काफ़ी से लोग पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं, उनको पता है कैसे ये सारी इन्फॉर्मेशन लेनी होती है। एक ऐप होता है एडोब एक्रोबेट, उस ऐप से यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, हम लोग यहाँ पे बात करें सांबर डियर के बारे में। तो पहली चीज़, जब भी कोई जानवर न्यूज़ में होता है तो आपको क्या पढ़ना पड़ता है, इसका आईयूसीएन स्टेटस, और IUCN status as it is रटना पड़ेगा। तो यहाँ पे बात की जा रही है, यह है वल्नरेबल कैटेगरी में, यानी कि इसकी संख्याओं को लगातार खतरा देखने को मिलता है। बाकी आप देखोगे कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, southern China, south east Asia के अंदर ये सांबर डियर मिलता है। इंडिया की अगर हम लोग बात करें स्पेशली, तो इंडिया के अंदर गुजरात, राजस्थान, उसका पेनिनसुलर इंडिया यानी कि इंडिया का जो निचला साउथ वाला हिस्सा है वहाँ पर, हिमालयन फुटहिल्स में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वेस्टर्न घाट्स में, साथ ही साथ में ताइवान में भी यहाँ पर यह मिलता है। तो ये सारी जगह आपको देखने को मिलेंगी जहाँ जहाँ पर यह सांबर डियर पाया जाता है।
दूसरा थ्रेट क्या है इसको, देखो इसकी हंटिंग की जाती है, इसको यहाँ पर इलीगल तरीके से मारा जाता है, या फिर हंटिंग की जा रही है स्पोर्ट के लिए भी, या खाने के लिए एज अ मीट यहाँ पर इसको खाया जाता है, या फिर मेडिसिनल प्रोडक्ट्स के अंदर दवाई वाले प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पर भी इस जानवर की कई सारी चीज़ों का यूज़ किया जाता है। तो इस वजह से यहाँ पर इसको लगातार यहाँ पे खतरा बना रहता है, इसका शिकार काफ़ी ज़्यादा होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में इसको शेड्यूल 1 के अंदर रखा गया, यानी कि इसको हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई गई है। अगर कोई इसका शिकार करता है तो उसके ऊपर हाई पेनल्टी भी चार्ज की जाएगी। बाकी इस सांबर डियर को लेकर कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज हैं हमारे देश में, जैसे Kanha, Corbett tiger reserve, Ranthambore, Bandhavgarh, Gir, Dudhwa, Manas, Kaziranga, Sariska, ये कुछ टाइगर रिजर्व्स हैं, सेंचुरीज हैं, नेशनल पार्क्स हैं, जहाँ जहाँ पर ये सांबर डियर जो है पाया जाता है, इनको लेकर कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज देखने को मिलते हैं। बात क्लियर हो गई। तो एक छोटा सा आर्टिकल था लेकिन रेलिवेंट था, जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट से इसको लिंक कर पाओगे। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, इसको आप जीएस पेपर नंबर 2 इंटरनेशनल रिलेशन से लिंक कर पाओगे। तो अभी मैंने आज से कुछ टाइम पहले एक आर्टिकल कवर किया था जहाँ पे बताया था कि जो ब्रह्मपुत्रा नदी है ना, ब्रह्मपुत्रा नदी जो कि तिब्बत से बहती हुई आती है, यारलुंग ज़ैंगपो के नाम से जानते हैं जब वो तिब्बत में होती है, जब वो इंडिया में एंटर करती है तब यहाँ पे उसको हम ब्रह्मपुत्रा के नाम से जानते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान में रखना, इस ब्रह्मपुत्रा नदी पर रिसेंटली चाइना ने एक डैम बनाया, बांध बनाया है, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में था। अभी एक और नदी चर्चा में आ चुकी है, वो कौन सी नदी है, आओ थोड़ा उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उस नदी का नाम है मब्जा ज़ैंगपो। क्या नाम है? मब्जा ज़ैंगपो। ये जो नदी है ये ओरिजिनेट होती है तिब्बत से। तिब्बत एक ऐसा कंट्री जिसको चाइना ने कब्जाया है। तिब्बत में बेसिकली यहाँ पर जो नागारी वाला रीजन है वहाँ से ये नदी ओरिजिनेट होती है, और वो नदी ऊपर से बह कर आकर कहाँ पे आती है, नेपाल के अंदर एंटर करती है, और नेपाल के अंदर घाघरा नदी में जाकर मिल जाती है, और फिर वहाँ से बेसिकली आप कह सकते हो गंगा नदी के अंदर मिलती है। तो घाघरा गंगा नदी में मिलने से पहले यहाँ पर ये घाघरा नदी के अंदर मिल जाती है, तो इस वजह से ये नदी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मब्जा ज़ैंगपो ध्यान रखना, जब ये ऊपर से आती है तो नाम इसका मब्जा ज़ैंगपो है, बाद में नेपाल में आके घाघरा नदी में, और इंडिया में बेसिकली गंगा नदी से मिलने पहले मिलने से पहले पहले ये घाघरा नदी के अंदर मिल जाती है। बात यह है कि ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए क्योंकि चाइना ने इसके ऊपर जो एक्टिविटीज़ है वो स्टार्ट कर रखी हैं, यहाँ पर डेवलपमेंट कर रहा है, दूसरा डैम वगैरह बना रहा है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं एक चिंता वाली बात है इंडिया और नेपाल दोनों के लिए ही, क्योंकि चाइना लंबे समय से बॉर्डर के ऊपर, बॉर्डर के जस्ट पास में ही लगातार डेवलपमेंट करता जा रहा है, लगातार यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करता जा रहा है, और फिर उसके बाद में वहाँ पे लोग बसते हैं और उससे बॉर्डर के ऊपर काफ़ी सारे डिस्प्यूट जो है ना वो पैदा होने लगते हैं। और ऐसे ही हम लोगों ने यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी देखा है। बात क्लियर हो गई, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश वाली जो ब्रह्मपुत्र नदी वाली है सिस्टम है वो यहाँ पर यारलुंग ज़ैंगपो वाला है, आपको पता होगा। मैं आपको थोड़ा मैप में दिखाता हूँ, आपको एक क्लैरिटी मिल जाएगी।
ये आप जो नदी देख रहे हो ना, ये है यारलुंग जैंगबो रिवर, ये ऊपर तिब्बत है। अब तिब्बत को चाइना ने कब्जाया है तो यहाँ पे चाइना बोलता है ये सब हमारा हिस्सा है। इधर यहाँ पर हमारे इंडिया का नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है ये। तो ब्रह्मपुत्रा नदी की जब हम बात करते हैं, जो इंडिया के अंदर ब्रह्मपुत्रा नदी है ना, ये चाइना के अंदर यारलुंग जैंगबो नदी के नाम से जानी जाती है। यहाँ पर देखो ये यारलुंग जैंगबो यहाँ से निकलती है, इस प्रकार से बहती हुई आकर और ऐसे टर्न कर कर हमारे नॉर्थ ईस्ट रीजन में और खासकर अरुणाचल प्रदेश में एंटर कर जाती है। और अरुणाचल प्रदेश में एंटर कर कर इस प्रकार से बहकर नीचे आ जाती है और फिर यहाँ पे आप देख पाओगे इस प्रकार से इसका पाथ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वन टू थ्री फोर जो लिखा है ना, ये सारे डैम्स जो हैं चाइना ने बना रखे हैं, यहाँ पर बांध बना दिए हैं। अब बांध बनाने से क्या होगा, चाइना यहाँ पर पानी रोक सकता है, इस नदी का पानी यहाँ पर रोक देगा, इकट्ठा कर लेगा, या फिर अचानक से पानी छोड़ भी सकता है। अचानक से पानी छोड़ देगा तो यहाँ बाढ़ आ जाएगी, एकदम से, एकदम से भर के पानी नीचे उतरेगा, या फिर ऊपर स्टोर कर सकता है, ऊपर स्टोर कर लेगा तो नीचे पानी पहुँचेगा नहीं, यहाँ पे सूखा पड़ जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं कंसर्न्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं चाइना की साइड से, ये बात क्लियर हुई। तो ये आप इसका पाथ देख पाओगे, यह है यारलुंग जैंगपो जिसको हम ब्रह्मपुत्रा के नाम से जानते हैं, और यहाँ पर इस प्रकार से ये एंटर करता है, ये भी हमने क्लियर किया। दूसरा जो अभी मबजो के बारे में बात करें, नई वाली नदी के बारे में बात कर रहे हैं ना, जो कि एक नई नदी जिसके ऊपर यहाँ पे चाइना कंस्ट्रक्शन कर रहा है, वो ये वाली नदी है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये है मबजू जैंगपो। तो ये यहाँ से ओरिजिनेट होती है और ओरिजिनेट होने के बाद में इस प्रकार से नेपाल के अंदर एंटर करती है। बट दिक्कत यहाँ पर आ रही है कि यहाँ पर भी चाइना ने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया, इसके ऊपर भी डैम बना लिया, जो कि आने वाले समय पर चाइना आप कह सकते हो एक खतरा पैदा कर सकता है इन दोनों ही देशों के लिए, इंडिया नेपाल के लिए। कैसे? जैसे मैंने आपको बताया, पानी को रोक कर नीचे सूखा हो जाएगा, क्योंकि बांध बन जाएगा तो आप पानी रोक सकते हो ऊपर, या फिर उस उसको एक इकट्ठा छोड़ सकते हो, इकट्ठा छोड़ोगे तो नीचे बाढ़ आ जाएगी। दोनों ही सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट की जा सकती हैं। आई होप आपको यहाँ पर यह बात क्लियर हो चुकी है। तो एक नया कंसर्न यहाँ पे नज़र आ रहा है बॉर्डर के ऊपर, उसके बारे में इस आर्टिकल में समझाया गया। बाकी बराबर में एक आर्टिकल है अहोम को लेकर, वो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको समझा दिया था। नाउ नेक्स्ट आते हैं साइंस एंड टेक के पेज पर। साइंस एंड टेक के पेज पर कुछ काम का नहीं है आज, क्योंकि आपको पता है संडे में एडिटोरियल नहीं आते हैं, ना ही एडिटोरियल आता है, ना ही टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का पेज आता है, कुछ नहीं आता। तो क्या है, साइंस एंड टेक पर कुछ भी नहीं है। यहाँ पे कोविड के बारे में चर्चा की, आप इसको स्किप कर सकते हो। बराबर में छोटे छोटे तीन आर्टिकल्स दिए गए हैं, बस केवल और केवल यही आर्टिकल आपके लिए काम के हैं जो एग्जामिनेशन में थोड़े रेलिवेंट हो सकते हैं, अलग अलग तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। कैसे बनेंगे वो भी मैं आपको समझा दूंगा। तो तीन आर्टिकल हैं लाइन से आपको नीचे दिख रहे होंगे, फटाफट कवर करते हैं आखिरकार क्या क्या यहाँ पर इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि संडे में देखो यार आर्टिकल ऑलरेडी कम होते हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पे ना आपको पिक्चर के अंदर वेल मछली दिख रही होगी जिसका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। वेल मछली के बारे में सभी ने सुना है, सबने देखा भी है, मतलब पिक्चर में है ना। ना होता यहाँ पर यह है कि आर्टिकल पब्लिश हुआ है कि आखिरकार ऐसी कौन सी जीन है जिसकी वजह से इन वेल मछली का साइज़ इतना ज़्यादा बड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऐसा कौन सा जीन है जिसकी वजह से यहाँ पर वेल मछली इतना ग्रो कर पाती है, उस जीन के बारे में पता लगाया गया है। तो उसी जीन के बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो जो नई रिसर्च है उन्होंने रिवील ये किया है कुछ ऐसे जीन हैं जिसकी वजह से वेल्स ग्रो कर जाती हैं बहुत बड़े साइज़ में। वो जीन है बेसिकली चार एस प्रकार के जीन हैं।
और चार जीन के बारे में डिटेल से नहीं बताया, बस खाली चार जीन के नाम है। क्या है, एक है जी एच एस आर, एक है आई जी एफ बी पी सेवन, एक है एन सी ए पी जी और एक है P L A ji I sorry P L A G one. ये चार जीन हैं और इन्हीं चार जीन का एक बहुत बड़ा रोल है जिसकी वजह से जो यहाँ पे वेल मछली का बॉडी साइज़ होता है वो लगातार ग्रो करता है, क्योंकि ये जीन क्या करते हैं, इस बॉडी साइज़ को आगे बढ़ाते रहते हैं, बढ़ाते रहते हैं। ये यहाँ पे बातें पता चलती हैं। इस प्रकार के और भी और भी कई सारे जो जीन है वो डिटेक्ट करे गए हैं, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पे ध्यान में रखना। अब कहोगे कि क्वेश्चन कैसे बन सकता है, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि बस खाली यहाँ पे ध्यान रखना इसके बारे में, क्या G H S R, I G F और ये एन सी ए और ये पी एल ए आई जो भी है ना, थोड़ा वर्ड वर्ड ध्यान रखना ये क्या है, ये सब यहाँ पर जीन है। तो आपसे क्या किया जाएगा, जैसे UPSC करता भी है, स्टेटमेंट में क्या कर देगा, चारों नाम दे देगा, स्टेटमेंट में चारों नाम दे देगा। अब किसी ने नहीं पढ़ा होगा इसके बारे में तो उसे पता नहीं होगा, और नीचे आपसे पूछ लेगा ये क्या है, ठीक है ना, ये पूछ लेगा ये क्या है, कि ये आ, ऐसा जीन जो कि बॉडी साइज़ को प्रमोट करता है या कुछ और है या कुछ और है, ऐसे करके पूछ लेगा, या गैलेक्सी के नाम है या क्या है, ऐसे क्वेश्चन कई बार देखे होंगे आपने। तो ध्यान रखना ये जो चारों चीज़ है ना, ये क्या है, ये जीन है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर वेल मछली का जो साइज़ है वो ग्रो करता है। दूसरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा। यहाँ से क्वेश्चन थोड़े कम बनने के चांसेस हैं। अब देखो क्या बोला गया है, एक पावरफुल लेज़र को बनाया गया है जिसमें जिससे हम क्या करेंगे, उस लेज़र से आसमान से जब बिजली गिरती है ना तो उसको आसमान में हम डाइवर्ट कर देंगे, आसमान में ही उसको मोड़ देंगे, तो वो बिजली नीचे नहीं आके गिरेगी। बिजली गिरने से आपको पता होगा हर साल कई सारे लोगों की जान जाती है, कई सारे जो एरियाज़ है वो डैमेज भी होते हैं। तो ये लाइटनिंग स्ट्राइक अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब होता यहाँ पर यह है कि जब ये बिजली गिरती है नीचे तो हम लोग क्या करते हैं कि अभी जब आपने देखा होगा बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स होती है, बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं और वो बिल्डिंग सुरक्षित रहती हैं। दूसरी तरफ अगर किसी दूसरी तरफ जो पेड़ वगैरह वहाँ पे बिजली गिर जाती है, नीचे धरती पर गिर जाती है, लेकिन ऊपर नहीं गिर रही है, बिल्डिंग्स बिल्कुल सुरक्षित हैं। ऐसा क्यों है आपको पता होगा, उसके पीछे का रीज़न है बिल्डिंग्स के ऊपर आपने हमेशा एक रॉड लगी हुई देखी होगी। इस प्रकार से बिल्डिंग है तो यहाँ पर ऊपर आपने इस प्रकार से एक रॉड लगी हुई देखी होगी। उस रॉड को हम लोग बोलते हैं फ्रैंकलिन रॉड, ठीक है ना। वो क्या है, वो है लाइटनिंग प्रोटेक्शन डिवाइस, यानी कि अगर बिजली गिर रही है ना तो वो रॉड क्या करती है, वो रॉड बेसिकली इस बिजली को पकड़कर वायर के माध्यम से नीचे ग्राउंड में डाल देती है, जो ग्राउंड ज़मीन है ना वो वहाँ पे ले जाती है, ठीक है ना। तो ये रॉड इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, सभी बिल्डिंग्स पर आपने देखे होंगे। तो ये रॉड का नाम क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं फ्रैंकलिन रॉड। ये इसको हम लाइटनिंग प्रोटेक्शन डिवाइस के नाम से भी जानते हैं। तो बन सकता है क्वेश्चन फ्रैंकलिन रॉड क्या है, नीचे यहाँ पर आम नाम दे दिए जाएंगे, तो ध्यान रखना एक लाइटनिंग प्रोटेक्शन डिवाइस है, यानी कि बिजली अगर गिरती है तो उसको यहाँ पर उससे बचा लेता है ये ये रॉड उस बिजली को पकड़कर नीचे जो है ग्राउंड के अंदर डाल देगा, जो धरती है वहाँ तक ले जाएगा।
तो इससे हमारी बिल्डिंग के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। ठीक है, फ्रैंकलिन रॉड, बात क्लियर हुई। अब दूसरा यह है कि आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है। आर्टिकल में फ्रैंकलिन रॉड का एक ऑल्टरनेटिव लेकर आया गया, एक दूसरा तरीका क्या है, एक वर्चुअल मूवेबल रॉड, एक ऐसी रॉड जिसको हम मूव कर सकते हैं। एक लेज़र बीम है, लेज़र लाइट होती है ना, उस प्रकार की यहाँ पर एक बीम लाइट आपको देखने को मिलेगी जो कि आसमान की तरफ यहाँ पर दिखाई जाएगी। और यहाँ पर कहीं ना कहीं वो एक ऑल्टरनेट तरीका कह सकते हो उस फ्रैंकलिन रॉड का। वो बीम लाइट क्या करेगी, वो आसमान में जो बिजली है ना उसको नीचे आने से रोक देगी, उसको डाइवर्ट कर देगी, घुमा देगी, मोड़ देगी। ठीक है ना। तो ये बेसिकली यहाँ पर एक नया प्रोसेस देखने को मिला है जिसकी वजह से ये न्यूज़ में है। ठीक है, तो पावरफुल लेज़र है, ध्यान रखना। आ, ये मैंने आपको बता ही दिया। चलो आगे आता है उसके बाद अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल, आज आप लोगों से बोला गया मैप में मेडागास्कर को देखना है। मेडागास्कर को क्यों देखना है? क्योंकि चर्चा में आप लोग यहाँ पर इसके ऊपर एक न्यूज़ आर्टिकल भी देख पा रहे होंगे। बोला यह जा रहा है कि मेडागास्कर मेडागास्कर में हालात जो है ना काफ़ी ख़राब हो रहे हैं। रीज़न क्या है, जो जानवर वहाँ पे पाए जाते हैं उनका शिकार काफ़ी बढ़ चुका है, जानवर ख़त्म होते जा रहे हैं। मेडागास्कर की बायोडाइवर्सिटी को बहुत समय लग जाएगा। मतलब इनका कहना यह है कि अगर हम लोग यहाँ पे इनकी एनिमल स्पीशीज़ को, क्योंकि बहुत सारी जो एनिमल की स्पीशीज़ है ना यहाँ पे, वो अभी कौन सी कैटेगरी में है, वो अभी नियर थ्रेटेड कैटेगरी में है, मतलब बिल्कुल खतरे के जस्ट पास में है। और अगर वो कुछ प्रजातियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं तो वो कहीं ना कहीं प्रजातियाँ ना विलुप्त हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, उसके बारे में कोई नाम और निशान नहीं रह जाएगा। मेडागास्कर में ये हालत हो रहे हैं। तो बोला यह जाता है इस रिसर्च के अंदर में कि अगर ऐसा होता है, ये जानवर एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं, तो कहीं ना कहीं मेडागास्कर को मिलियंस ऑफ ईयर्स लग सकते हैं रिकवर करने में, ये हालात हैं वहाँ पर। तो इस वजह से करना क्या है, जो जानवर हैं जो खासकर एंडेंजर्ड कैटेगरी में हैं, थ्रेटेंड कैटेगरी में हैं, उनको यहाँ पे एक प्रोटेक्शन देना होगा। मेडागास्कर के अंदर कई सारी एनिमल की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जैसे रिंग टेल्ड लेमुर जो कि आपको यहाँ पर ऊपर पिक्चर में दिख रहा है, है ना, इसकी जो पूंछ है उसके ऊपर आपको कुछ रिंग वगैरह बनाई हुई दिख रही होंगी, है ना। उसके बाद में दुनिया का जो सबसे छोटा कैमलियन है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। काफ़ी सारी जो प्रजातियाँ हैं वो अभी एक्सटिंक्शन को फेस कर चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं, और ह्यूमन का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, इस वजह से यहाँ पर ये हालात हो रहे हैं। तो हमें इसको रिजॉल्व करना होगा, इसके ऊपर थोड़े कदम उठाने होंगे, नहीं तो फिर मेडागास्कर को वापस से रिकवर करने में मैंने बताया मिलियंस ऑफ मिलियंस ईयर्स लग सकते हैं, ऐसा यहाँ पर रिसर्च बताती है। तो इस वजह से मेडागास्कर चर्चा में ध्यान में रखना। आगे आते हैं उसके बाद अगले न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। ये सारे साइंस एंड टेक के आर्टिकल थे, और आप देखोगे यहाँ पर एक बड़ा सा आर्टिकल दे दिया गया है कोविड को लेकर, इसको आप स्किप कर सकते हो, लेकिन ये तीन आर्टिकल आपके काम के हो जाते हैं ना। उसके बाद यहाँ पर एक और छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। क्या बात की जा रही है Ayushman Bharat school health and wellness programme के बारे में। तो आयुष्मान भारत स्कूल हेल्थ और वेलनेस जो प्रोग्राम है ना, इसको अभी तीन साल हो चुके हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी भी सही से सारे स्कूल के अंदर इसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए हम लोग, अभी भी बहुत सारे स्कूल्स बाकी हैं। दिसंबर 2022 यानी पिछले साल के अंत तक ही भी अगर हम बात करें तो 766 डिस्ट्रिक्ट में से केवल और केवल 71 डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये फैसिलिटीज़ 100% पहुंच पाई हैं।
ठीक है, जैसे कि आंध्र प्रदेश हो गया, सिक्किम हो गया, उसके बाद में चंडीगढ़ हो गया, देन उसके बाद में दादरा नगर हवेली हो गया। यहाँ पर ये जो आपको अलग अलग एरियाज़ के नाम जो मैंने बताए ना, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कवरेज हो पाया है इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का। अदरवाइज़ अभी भी कई सारे राज्य बचे हैं जहाँ पे प्रोग्राम नहीं हो पाया है। कुछ राज्य हैं जहाँ पे प्रोग्राम पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट तक अचीव होने वाला है, जैसे यहाँ पे राजस्थान, उत्तराखंड, हरियाणा के अंदर भी यहाँ पर नाइन्टी परसेंट प्लस यहाँ पे अचीव हो चुका है। कुछ और है यहाँ पे अचीव करने के लिए। बाकी कुछ स्टेट्स अभी बहुत पीछे हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, अंडमान निकोबार आइलैंड, देन उसके बाद मध्य प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। ये सब काफ़ी पीछे हैं अपने टारगेट को अचीव करने के लिए। ठीक है, तो वही बात बताई जा रही है कि सर तीन साल हो चुका है इस पर्टिकुलर स्कीम को, लेकिन अभी भी सही से इसको इंप्लीमेंट नहीं किया गया, इसको लागू नहीं किया गया और तीन साल से ज़्यादा ही हो चुका है। ठीक है, तो समझते हैं यहाँ पर इस स्कीम के बारे में, क्योंकि बाकी तो मैंने आपको बताया इस न्यूज़ आर्टिकल में क्या है, लेकिन जब तक इस स्कीम के बारे में नहीं पढ़ोगे तब तक ये आर्टिकल अधूरा का अधूरा ही रहने वाला है। आयुष्मान भारत के बारे में समझते हैं, ये आयुष्मान भारत का स्कूल हेल्थ प्रोग्राम क्या था। स्कूल हेल्थ प्रोग्राम को यहाँ पे लॉन्च किया गया था दो हज़ार अठारह में हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू बीजापुर छत्तीसगढ़ के अंदर में। इस वजह से ये थोड़ा न्यूज़ में भी था। ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है ना, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जहाँ पर हमारी ministry of health and family welfare और ministry of human resource development, ये दोनों मिलकर यहाँ पे वर्क कर रहे थे उस समय पर। ठीक है, विजन की अगर हम लोग बात करें, इसका टारगेट क्या है? इसका टारगेट है एजुकेशन प्लस हेल्थ, इन दोनों चीज़ों के ऊपर फोकस किया जा सके। ऐसे जो सरकारी स्कूल्स हैं या फिर ऐसे स्कूल जहाँ पे सरकार कुछ सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है, सरकार कुछ ग्रांट प्रोवाइड करवाती है, एड प्रोवाइड करवाती है, तो वैसे स्कूल्स के अंदर में एजुकेशन के साथ साथ हेल्थ के ऊपर थोड़ा फोकस रखा जा सके। इसी वजह से यहाँ पर इस स्कूल हेल्थ प्रोग्राम को लेकर आया गया था। नाम से ही पता चल रहा है इसके। इसका रोल क्या है? इस प्रोग्राम के अंदर में हम लोग क्या करते हैं, कुछ टीचर्स को उठाते हैं, जो मेन टीचर्स होंगे स्कूल के, उनको लिया जाएगा और उनको हेल्थ और वेलनेस एम्बेसडर बना दिया जाएगा उस स्कूल का। उनको प्रॉपर ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करवाई जाएगी, अलग अलग जगह से ट्रेनिंग दी जाएगी उन टीचर्स को, ताकि वो बच्चों में हेल्थ और वेलनेस को अच्छे से प्रमोट कर सकें, बढ़ा सकें। और इसको लेकर आप कह सकते हो कि मतलब कि हर सप्ताह जो है ना एक सेशन चलेगा, एक घंटे का सेशन चला करेगा, जहाँ पर बच्चों को हेल्थ और वेलनेस के बारे में समझाया जाएगा। और वो जो टीचर जिसको एम्बेसडर बनाया गया है ना, तो उसी टीचर को यहाँ पर बोला जाएगा कि आप यहाँ पर बच्चे के अंदर हेल्थ और वेलनेस चीज़ों को यहाँ पे प्रमोट करो। उसके लिए हर सप्ताह एक सेशन लगा करेगा और ऐसे यहाँ पर सेशन चलेगा ताकि बच्चे इसको हंसते हंसते चीज़ों को सीख जाएँ। यहाँ पे हमारा मेजर मकसद है कि हम बच्चों को जो उनकी हेल्थ है उसको हम प्रॉपरली डेवलप कर सकें। इसका जो मेजर ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है बच्चों को अच्छा न्यूट्रिशन दिया जा सके, बच्चों को इन्फॉर्मेशन हो न्यूट्रिशन के बारे में, हेल्थ के बारे में, सभी को वेलनेस के बारे में इन्फॉर्मेशन हो और पता हो कि यहाँ पर न्यूट्रिशन की कमी की वजह से कैसे कैसे बीमारियाँ फैलती रहती हैं। फिर उसके बाद में जो बीमारियाँ होती हैं बच्चों के अंदर में उनको डिटेक्ट करना, उनका पता लगाना, है ना, जो मालनरिशमेंट है बच्चों के अंदर, जो कुपोषण है उनका पता लगाना, बच्चों को एक सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करवाना स्कूल के अंदर में, है ना, ये सारी यहाँ पर शिक्षा दी जाएगी। इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर सिखाया जाएगा।
ठीक है, योगा करवाना, मेडिटेशन करवाना, हेल्थ और वेलनेस एम्बेसडर, ये सारे के सारे काम काम करवाएंगे। ठीक है, तो ये बात आपने ध्यान में रखनी है। ये यहाँ पर स्कूल हेल्थ वेलनेस प्रोग्राम है जो कि अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। इसके पीछे कई सारे कारण बताए जा रहे हैं। इसमें एक चैलेंज पता है क्या है? एक चैलेंज यह है कि हमने स्कूलों से सही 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 टीचर को एम्बेसडर नहीं बनाया। काफ़ी स्कूल के अंदर यह देखने को मिला है कि एक ऐसे टीचर को एम्बेसडर बना दिया है जो कि रिटायरमेंट के कगार पर है, बस रिटायरमेंट होने वाला है उसका, उसको आपने यहाँ पर ये हेल्थ और वेलनेस एम्बेसडर बना दिया है। ठीक है, और उनके पास में रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ख़त्म हो रही है, तो उनमें हमें वापस से काम करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ चुका होगा कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को लेकर सिनेरियो क्या चल रहा है हमारे पर्टिकुलर देश के अंदर में। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं जो कि अगेन काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है। ये हमने साइंस एंड टेक का न्यूज़ तो डिस्कस कर ही लिया था। बाकी संडे में आपको पता होगा फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस आते हैं। फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस में दो आर्टिकल हैं लंबे चौड़े, आप कह सकते हो संडे में एडिटोरियल नहीं आते हैं, लेकिन संडे में इस एफ ए क्यू पेज को हम Editorial बोल सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये पहला आर्टिकल है जो कि बात करता है why is China population shrinking. इस पूरे आर्टिकल को मैंने पढ़ा और टाइम वेस्ट हो गया। तो कहोगे सर ऐसा क्यों, काम में नहीं है क्या? देखो काम में है। इस पूरे आर्टिकल को पढ़ने से एक फ़ायदा ये होगा कि आपको इतनी ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं होगी। पूरे आर्टिकल में दो चीज़ों के बारे में चर्चा की गई है, दो ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से चाइना की पॉपुलेशन अभी के समय पर धड़ाम से गिर चुकी है। तो इसको लेकर कल भी एक आर्टिकल डिस्कस किया था मैंने। लगातार आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं कि साल 2022 में चाइना की पॉपुलेशन श्रिंक हुई है, कम हुई है। तो दो रीज़न यहाँ पे बताए गए हैं, वो दो मेन रीज़न भी मैं आपको समझाऊंगा, डोंट वरी। बाकी एक आर्टिकल हमारा ये है, ये भी काफ़ी लंबा चौड़ा एडिटोरियल यहाँ पर दिया गया है, जो कि एक बीमारी के बारे में चर्चा करता है, मीजल्स के बारे में, मीजल्स और रुबेला। ठीक है, मीजल्स रुबेला जो यहाँ पर आपको ये बीमारी देखने को मिल रही है ना, ये बहुत खतरनाक है और खासकर बच्चे को परेशान करती हैं। तो इंडिया ने कुछ प्लानिंग यहाँ पर रखी है कि हम किस प्रकार से अपने मीजल्स और रुबेला को बीट करेंगे, टैकल करेंगे। हुआ क्या है, थोड़ा इस केस को समझते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड डेटा बताऊंगा। साल 2020 में कोविड बहुत बुरी तरह से फैल चुका था और हमारा टारगेट साल 2020 से पहले यही था कि हम साल 2020 तक मीजल्स और रुबेला जैसी बीमारी को ख़त्म कर देंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि कोविड था, कोविड की वजह से हम सही से चीज़ों को परफॉर्म ही नहीं कर पाए। ठीक है, वो बात यहाँ पे पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई गई। हमारे वैक्सीनेशन प्रोग्राम वगैरह ये सब कुछ यहाँ पे डिले हो गए, बहुत ज़्यादा धीमी गति से हम लोग बढ़ने लगे और मीजल्स की खतरा जो है लगातार बढ़ता चला गया। बोला यह जा रहा है कि हर साल दुनिया भर में एक लाख से ज़्यादा बच्चों की जान जाती है इस मीजल्स की वजह से, इस बीमारी की वजह से। आप इमेजिन कर सकते हो कि कितना ज़्यादा खतरनाक ये बीमारी हो सकती है। इसका फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा है। और जो रूबेला इन्फेक्शन है, रूबेला इन्फेक्शन ज़्यादातर प्रेग्नेंट वीमेन को होता है। प्रेग्नेंट वीमेन को जब ये इन्फेक्शन होगा ना, तो उनके पेट में जो है, जो बेबी बन रहा है ना, उसके ऊपर डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता है और इससे जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें काफ़ी सारे डिफेक्ट्स होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं इस मीजल्स और रुबेला की वजह से।
अब हुआ ये कि इंडिया में भी 2022 में, पिछले साल की बात मैं बता रहा हूँ, अक्टूबर में ये चर्चा में था। पिछले साल अक्टूबर 2022 में मीजल्स का काफ़ी भयंकर आउटब्रेक हुआ। कहाँ पर हुआ? महाराष्ट्र के अंदर में। तो मुंबई के अंदर में हमने देखा कि काफ़ी सारे लोग चिंता में आ गए थे क्योंकि मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ये बताया गया मीजल्स काफ़ी हज़ारों लोगों में फैल चुका है, जिसकी वजह से पंद्रह बच्चों की जान भी जा चुकी है। और ऐसा यहाँ पे हमने महाराष्ट्र में देखा। फिर ऐसा नहीं है कि महाराष्ट्र में केवल, चाइना और इन सारे देशों के अंदर भी जो मीजल्स है ये काफ़ी बड़ा खतरा बना हुआ है। बाकी इंडिया ने अपने टारगेट को अचीव करने के लिए काफ़ी कुछ किया, हम लोगों ने काफ़ी सारे कदम उठाए, है ना। हम लोगों ने कुछ वैक्सीन्स वगैरह इंट्रोड्यूस की जो कि रुबेला जैसी बीमारी को टैकल कर सके, बट हम इसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए क्योंकि साल 2020 में कोविड आ गया था, उसके बाद सिचुएशन वापस से लौट चुकी है। तो उसी के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है कि आखिरकार ये हम लोग को अब अपना जो टारगेट है, एक नया टारगेट है, वो हमें रखना चाहिए। एक नया टारगेट है 2023 तक का कि 2023 में हम लोग इस रुबेला मीजल जैसी बीमारियों को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमें नए नए वैक्सीनेशन प्रोग्राम को चलाना होगा, इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताया गया। और जो जो चैलेंजेस हैं हमें इस हेल्थ सेक्टर में वो थोड़े से फेस करने होंगे, वो क्या है आओ इसको समझते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग बैकग्राउंड डेटा समझेंगे क्योंकि एग्जामिनेशन में जो आपसे सवाल बनेगा ना वो यहीं से बनेगा जो अब मैं आपको बात बताने वाला हूँ। जैसे मीजल्स के बारे में अब हम डिस्कशन करेंगे। मीजल्स आखिरकार है क्या? मीजल एक हाईली कॉन्टेगियल वायरल डिजीज़ है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मीजल एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, तो ये मतलब सही है या रॉन्ग है, ये स्टेटमेंट सही है गलत, तो ध्यान रखना ये गलत है। हमेशा ध्यान रखना, चकमा देने के लिए ये ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। कोई वायरल डिजीज़ या बैक्टीरियल डिजीज़ है, हमेशा ये पता होना चाहिए कि ये वायरल डिजीज़ है या वायरस से हो रही है, बैक्टीरियल डिजीज़ है बैक्टीरिया की वजह से हो रही है, ठीक है। तो मीजल्स एक वायरल डिजीज़ है, वायरस की वजह से यहाँ पर ये बीमारी फैल रही है और यहाँ पर कहीं ना कहीं बच्चों के अंदर एक बहुत बड़े मौत का कारण ये बन रही है। मीज़ल जो है ना, ये मतलब कह सकते हो ट्रांसमिट भी होती है, फैलती भी है। आप नोज़ से जो ड्रॉपलेट्स गिर रहे हैं, है ना, उसकी वजह से भी ट्रांसलेट हो सकती है, ट्रांसमिट हो सकती है। माउथ के ड्रॉपलेट से कोई अगर बोल रहा है, मुँह से थूक गिर रहा है, है ना, तो उससे भी यहाँ पे बीमारी जो है फैल सकती है। अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, अगर उसका यहाँ पे जो ये ड्रॉपलेट गिर रहा है उसके कॉन्टैक्ट में कोई दूसरा व्यक्ति आता है तो बीमारी फैल सकती है, स्प्रेड हो सकती है। दूसरा यहाँ पे सिम्टम्स की बात करें तो इनिशियली स्टार्टिंग में आप देखोगे ना तो सिम्टम्स दिखने में थोड़ा समय लगता है, 10 से 12 दिन में यहाँ पर जैसे इन्फेक्शन किसी को हो गया तो 10 से 12 दिन में वो सिम्टम्स, वो लक्षण नजर आएंगे, जैसे कि बुखार होना, है ना, नाक बहना, उसके बाद में आंखें लाल हो जाना, उसके बाद में छोटे छोटे बॉडी के ऊपर वाइट कलर के स्पॉट्स पड़ने लगते हैं, वाइट वाइट कलर के छत्ते पड़ने लगते हैं बॉडी के अंदर में, ऊपर चेहरे के ऊपर भी पड़ने लगते हैं। इस प्रकार से आप देख पाते हो ये मीजल्स के सारे के सारे सिम्टम्स हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से यहाँ पर ये इस बच्चे को यहाँ पर मीजल्स हो चुका है। तो इस प्रकार से बॉडी के ऊपर ये रैशेस होने स्टार्ट हो जाते हैं मीजल्स में। ये बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं। फिर कुछ दिन बाद यहाँ पे जो रैशेस जब ये डेवलप होता है ना, ये और ज़्यादा भयंकर होने लगते हैं, पूरे चेहरे के ऊपर, गर्दन के ऊपर, बॉडी के अंदर ये फैलने लगते हैं, ठीक है। ये बात क्लियर हुई। देन उसके बाद में धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता है, इसका असर एक बहुत बुरी तरह से पड़ सकता है। जो ब्रेन है, जो हमारा दिमाग है ना, उसके अंदर भी सूजन हो सकती है इस मीजल्स की वजह से, या डायरिया जैसी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो सकती हैं, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी यहाँ पर हो सकता है, निमोनिया जैसी बीमारियाँ भी हो सकती हैं मीजल्स की वजह से।
बाकी वल्नरेबिलिटी की बात करें यानी कितना खतरनाक है और कैसे होता है, तो खतरनाक तो है ही। बाकी आप देखोगे ना कि ज़्यादातर किन लोगों के अंदर ये हो रहा है, ज़्यादातर उन बच्चों को ये अफेक्ट कर रहा है जिनका डाइट अच्छा नहीं है, जिनको अच्छा नॉरिशमेंट नहीं मिल पा रहा है, है ना, जिनका डाइट अच्छा नहीं है, पुअरली नॉरिशमेंट यहाँ पर उनका हो पा रहा है, तो इस वजह से यहाँ पर उनको ये मीजल्स हो पा रहा है। स्पेशली कौन से विटामिन की कमी की वजह से होता है, तो ज़्यादातर यहाँ पे विटामिन ए की कमी की वजह से देखने को मिलता है। तो पूछा जा सकता है, ध्यान रखना, विटामिन ए की कमी की वजह से यहाँ पर ये मीजल्स सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। या फिर किसी बच्चे का जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, अब इम्यून सिस्टम कमज़ोर है तो काफ़ी सारी बीमारियों के चपेट में वो आ जाएगा आराम से। इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो वो किसी भी बीमारी से लड़ सकता है। अब इम्यून सिस्टम कमज़ोर होने की वजह से भी यहाँ पर बीमारी लग सकती है। बाकी प्रिवेंशन क्या है, तो हम लोग यहाँ पर मीज़ल वैक्सीनेशन चलाते हैं बच्चे के लिए, उसके बाद कुछ कैंपेन वगैरह चलाए जाते हैं देश के अंदर में, जहाँ पर इस मीज़ल जैसी बीमारी को रोका जाता है और यहाँ पर इसके इससे होने वाली जो डेथ है उसको यहाँ पर रिड्यूस किया गया है। बाकी काफ़ी सारे और भी एफर्ट्स हम लोग ने लगाए हैं। देखो ग्लोबल वैक्सीन एक्शन प्लान के अंडर में मीज़ल्स और रुबेला, इन दोनों का एक टारगेट डब्ल्यू एच ओ ने सेट किया था कि हम 2020 तक ख़त्म कर देंगे, जैसे मैंने आपको बताया था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि हम इसको सही से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए, सही से इम्यूनाइजेशन नहीं कर पाए, सही से लोगों को वैक्सीन नहीं दे पाए, बच्चों को वैक्सीन नहीं प्रोवाइड करवा पाए। ठीक है, तो ये बात यहाँ पे बताई गई। बाकी रुबेला के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। रुबेला भी यहाँ पर सिमिलर चीज़ है, बस खाली यहाँ पर थोड़ा डिफरेंस आपको क्या देखने को मिलेगा, इसको हम लोग बोलते हैं जर्मन मीजल्स। रुबेला क्या कहलाता है, एक जर्मन मीजल्स। ये भी कॉन्टेगियस बीमारी आपको देखने को मिलेगी, एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि ज़्यादातर बच्चे और यंग एडल्ट्स को परेशान करता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अगले पर्टिकुलर आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है why is China population shrinking. दो पॉइंट्स बताए गए, दो पॉइंट्स में काम खत्म है। आखिरकार चाइना की जनसंख्या लगातार कम क्यों होती जा रही है, उसके पीछे का रीज़न है। अच्छा, इस पर्टिकुलर पिक्चर में भी आप देख के इस मामले को ख़त्म कर सकते हो। देखो यहाँ पर देखना, लगभग आज से कई साल पहले 1958 में, लगभग 1958 से लेकर 62 के बीच में चाइना के अंदर में 20 मिलियन चाइनीज़ की जान गई थी। 20 मिलियन चाइनीज़ की जान चली गई थी। कैसे? क्योंकि वहाँ पे ग्रेट फैमिन हो गया था, अकाल पड़ गया था खाने का, भुखमरी हो गई थी, जिसकी वजह से यहाँ पर ये इतने सारे लोगों की जान जान गई। माओ ज़ेडोंग के अंडर में ये सारा काम हुआ था। तो 1958 से 62 के बीच में आप देख पाओगे किस प्रकार से जो पॉपुलेशन है वो घटती हुई नजर आई है, लगातार खत्म होती हुई नजर आई है। फिर उसके बाद में अब जब क्या होता है, एक तो कार्टर हो गया जिसके चक्कर में पॉपुलेशन घटती जा रही है। दूसरा 1979 में चाइना ने अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए वन चाइल्ड पॉलिसी जारी कर दी 1979 के अंदर में। और जैसी वन चाइल्ड पॉलिसी यहाँ पर जारी होती है ना, तो इसके बाद हालात और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। वन चाइल्ड पॉलिसी लागू होने के बाद में कुछ टाइम तक यहाँ पर सिचुएशन नॉर्मल होती है, लेकिन उसके बाद यहाँ पर लगातार आप कह सकते हो ये डिक्लाइन ही देखने को मिला, क्योंकि इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने बोला कि एक बच्चा ही पैदा होगा। अब एक बच्चा पैदा होगा तो एक बच्चा पैदा कर रहे थे, दूसरे बच्चों को कोई सपोर्ट मिलेगा नहीं सरकार से, तो एक बच्चा पैदा हो रहा था, तो लगातार पॉपुलेशन कम होती चली गई। और आप देख पाओगे वन चाइल्ड पॉलिसी के बाद में किस प्रकार से यहाँ पर ये इनका जो बार है वो डाउन होना स्टार्ट हुआ है। फिर उसके बाद में धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़नी थोड़ी सी स्टार्ट हुई थी, तो चाइना ने सोचा कि अब पॉपुलेशन को थोड़ा नॉर्मल करना चाहिए। चाइना यहाँ पर टू चाइल्ड पॉलिसी लेकर भी आ चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी सिचुएशन नॉर्मल नहीं हो पा रही है। आज के समय पर चाइना में जो बच्चों का जन्म है ना वो कम हो रहा है, लोगों की मृत्यु ज़्यादा हो रही है, ये हालात देखने को मिले हैं। इवन आप देख पाओगे आर्टिकल के अंदर भी यहाँ पर यह बताया गया है कि जो हमारा ये पिछला साल था, साल 2022, साल 2022 में चाइना के अंदर में जो लोगों की जान है वो ज़्यादा गई हैं और बर्थ लोगों के कम हुए हैं। ये हालात यहाँ पर हो चुके हैं क्योंकि इनके पीछे का रीज़न है चाइना की वन चाइल्ड पॉलिसी, जिसकी चक्कर में हालात ज़्यादा ख़राब हुए। एकदम से यहाँ पे रोक लगा देना पॉपुलेशन के ऊपर भी, वो भी यहाँ पर देश के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होता है। उसको लेकर ये आर्टिकल है। ऐसे कई आर्टिकल अभी आने वाले समय पर पब्लिश होते रहेंगे होते रहेंगे, तो आप यहाँ पर काफ़ी कुछ डिस्कस करते रहोगे, काफ़ी कुछ क्लियर होता रहेगा। बाकी यहाँ पर कुछ नहीं करना, जितनी रेलिवेंट चीज़ें थी वो सब आपको बैकग्राउंड डेटा के साथ में बता दी गई हैं। पीडीएफ से ये सारी चीज़ें डाउनलोड कर लेना है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात आती है कि सर थंबनेल वाला आर्टिकल आपने नहीं बताया, बिल्कुल भूल रहे थे लेकिन भूलते भूलते बच गए हैं और अब यहाँ पर हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। हो अब ऐसा हो जाता कि आज थंबनेल वाला आर्टिकल छूट जाता, ठीक है। देखो एक एडिटोरियल कल मैं पढ़ रहा था तो उस एडिटोरियल के अंदर के जो कुछ पॉइंट्स हैं वो यहाँ पे काफ़ी मज़ेदार निकले। गूगल जैसी जो कंपनी है ना वो आज के समय पर ढेर सारी प्रॉब्लम को फेस कर रही है, ठीक है। गूगल कहीं ना कहीं जैसे जैसे चैट जीपीटी आया है, चैट जीपीटी के बारे में आपको कई बार पढ़ा है, याद होगा, है ना। Chat GPT basically open AI company ने बनाया है। एक ऐसा यहाँ पर सिस्टम है जो कि आपका सारा काम कर सकता है, सारा काम। आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन लेनी हो फटाफट ले सकते हो। कहोगे गूगल पे भी तो ले सकते हैं, तो गूगल पे तो फिर भी दिमाग मारना पड़ता है ना, है ना। सर्च करने के बाद भी दिमाग मार के उसमें से छांट के निकालना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी एक परसेंट भी दिमाग नहीं मारना पड़ता चैट जीपीटी के अंदर में। तो गूगल कहीं ना कहीं गूगल की नींदें उड़ चुकी हैं चैट जीपीटी की वजह से। तो गूगल ने अपने खुद के एआई सर्च के ऊपर काम स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि चैट जीपीटी के यूज़र्स बढ़ते जा रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट अभी दो महीने पहले चर्चा में आया है और दो महीने में इन्होंने हालत ख़राब कर दी है सबकी। आप कह सकते हो दो महीने में इसके कई सारे यूज़र्स हो गए हैं, इतने यूज़र्स हो चुके हैं जो कि मतलब आप कह सकते हो फेसबुक में फेसबुक ने दस महीने में उतना यूज़र्स कमाए थे, नेटफ्लिक्स ने साढ़े तीन साल में इतने यूज़र्स कमाए थे, वो आज सब चैट जीपीटी में केवल और केवल दो महीने के अंदर शिफ्ट हो चुके हैं। तो चैट जीपीटी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको सर्च देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं गूगल इसी प्रकार के सर्च के ऊपर काम करा, नहीं तो आने वाले समय पर गूगल का जो सर्च इंजन है वो इतना यूज़ नहीं किया जाएगा। गूगल का सर्च इंजन बस खाली यूज़ किया जाएगा चैट जीपीटी को ओपन करने के लिए, क्योंकि वहीं पर वेबसाइट अवेलेबल है, वहीं पर आप उसको ओपन कर सकते हो। उसके अलावा गूगल को कोई भी यूज़ नहीं करने वाला। इसको लेकर गूगल यहाँ पे कहीं ना कहीं आने वाले समय पर इतना चिंतित हो चुका है कि इसने गूगल ने बोल दिया है कि ये चैट जीपीटी का एक कॉम्पिटिटर लेकर आ जाएंगे मई के महीने में, ठीक है ना। मई के महीने में इस प्रकार से आप एक कॉम्पिटिटर लेकर आएंगे जो कि चैट जीपीटी को टक्कर देगा, क्योंकि लगातार यूज़र्स जो हैं वो बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो मतलब गूगल का अंत भी हो सकता है, लेकिन आर्टिकल में जब पॉइंट ऑफ व्यूज़ को आप और डिटेल से एनालाइज करोगे तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि इतना आसान नहीं गूगल को ओवरटेक करना, अभी काफ़ी समय लगना है क्योंकि चैट जीपीटी के अंदर इतनी सारी प्रोसेसिंग नहीं है। चैट जीपीटी क्या है, आप वेबसाइट पर जाओगे ना, गूगल पर टाइप करोगे आपको वेबसाइट मिल जाएगी, ओपन करोगे वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको चैट जीपीटी दे सकता है। आपको जो भी सवाल पूछना हो चैट जीपीटी के पास में उसका उत्तर है। तो कहोगे सर ये क्या बात है, गूगल पे भी तो ये काम है ना। देखो गूगल पे आपने कुछ सर्च किया, आपने होमवर्क जो भी मिला है आपको, आपने वो सर्च किया, सर्च करने के बाद में ढेर सारी लिंक्स आती हैं, उसमें से आपको छांटना पड़ता है मेरे लिए क्या काम का है क्या नहीं काम का, उसमें काफ़ी सारी फालतू बकवास भी होती है, है ना। कहोगे हम बात तो सही है। चैट जीपीटी में ऐसा नहीं है, आपने सिर्फ बताना है मेरा इस टॉपिक पे असाइनमेंट तैयार कर दो, वो फटाक से असाइनमेंट निकाल के दे देगा, बस खाली आपको लिखना ही वही है। तो कहोगे इससे ब्रेन आईक्यू कम होगा, हाँ सही बात है। तो यहाँ पर इससे जो ह्यूमन का एफर्ट्स है, लोगों की जो क्रिएटिविटी है वो तो ख़त्म होगी ना। गूगल वैसे ही काफ़ी क्रिएटिविटी ख़त्म कर चुका है, अब यहाँ पर चैट जीपीटी आके और ढेर सारी क्रिएटिविटी को ख़त्म कर देगा, तो कहीं ना कहीं इंसान के लिए ख़तरनाक भी है। तो कहोगे कि इससे कंपनी अपने पास में रख सकती है, कंपनी इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकती है, हाँ कर सकती हैं। तो इससे लोगों की नौकरी खतरे में आ सकती है, आ सकती हैं। जैसे कि आज के समय पर काफ़ी सारी कंपनी के अंदर आप बात करते हो ना उनसे, कस्टमर केयर से आप जीमेल मेल पे कोई बात कर लेते हो या उनको मैसेज कर लेते हो, तो वहाँ पे एक इंसान बैठा होता है दूसरी तरफ, वो आपका रिप्लाई देता रहता है, वो आपको सारी चीज़ें आपकी प्रॉब्लम को सोल्यूशन प्रॉब्लम का सोल्यूशन देता रहता है। लेकिन चैट जीपीटी जब होगा तो उस इंसान की ज़रूरत क्या पड़ेगी, चैट जीपीटी को रखा जाएगा, ऑटोमेटिकली आपके आंसर देता रहेगा, है ना। तो यही बोला जा रहा है कि आने वाले समय पर कई सारी नौकरियां ये खा सकता है चैट जीपीटी, अगर इसको पूरी तरह से बढ़ावा मिलता है। वैसे बढ़ावा मिलना स्टार्ट हो चुका है, कई मिलियंस ऑफ यूजर्स यहाँ पर आ चुके हैं चैट जीपीटी के अंदर में, ठीक है। और दो महीने के अंदर अंदर इसने ये रीच पाई है, तो इमेजिन करो आने वाले समय पर क्या ज़बरदस्त इसकी रीच होने वाली है। पता है लेकिन दिक्कत क्या है, गूगल जो है एक इंटरनेट है, आप इसको गूगल पर आपको सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन चैट जीपीटी में ऐसा नहीं है। चैट जीपीटी के अंदर ना यहाँ पर किसी इंसान ने वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन भरी है, तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन इसके अंदर डाली गई है वो अभी तक 2020 तक की इन्फॉर्मेशन डाली गई है। 2020 तक से पहले की जो सिचुएशन है, अगर 2020 से पहले का जो भी कुछ पूछोगे वो ये बता देगा, 2020 के बाद का कुछ पूछोगे तो ये नहीं बता पाएगा, और बताएगा भी तो क्लियरली नहीं होगा, वो रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन होगी नहीं। तो यही बात है कि अभी चैट जीपीटी इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, जिस दिन इंटरनेट से कनेक्टेड हो जाएगा उस दिन बवाल मच जाएगा, ठीक है। एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन अगर मिलने लगेगी चैट जीपीटी से, तो यहाँ पर एक मतलब आप कह सकते हो कि चैट जीपीटी को लेकर एक हाइक जो है वो बन जाएगी लोगों के अंदर में। ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। एक एडिटोरियल था जो कि मैंने यहाँ पर पढ़ा था, जिसके बेसिस मैंने सोचा यार चलो थंबनेल बनाते हैं और आपको बताते हैं कि गूगल खतरे में पड़ सकता है चैट जीपीटी से। और चैट जीपीटी को लेकर आज से कुछ दिन पहले एक एडिटोरियल मैंने डिस्कस किया था, याद आ रहा होगा आपको, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन मैंने चैट जीपीटी को लेकर जो फैक्चुअल डेटा है वो आपको बताया था।
ठीक है, तो समझ में आ गई ना बात, चैट जीपीटी क्या है, कैसे काम करता है। वैसे आप भी इसका यूज़ कर सकते हो। कैसे? गूगल पर जाओ, चैट जीपीटी टाइप करो, वेबसाइट मिलेगी, वहाँ पे जाकर ओपन करना उसको, और ओपन एआई कंपनी की या वेबसाइट, ओपन एआई कंपनी की वेबसाइट पर ही आपको मिल जाएगा। वहाँ पर सर्च करके देखो, क्वेश्चन पूछ के देखो, सारे आंसर आपको वो देगा। मतलब आप कुछ भारी पूछोगे तब भी और आसान पूछोगे तब भी, जिस भाषा में लेना चाहोगे उस भाषा में आपको वो कंटेंट प्रोवाइड करवाएगा। ये खास बात चैट जीपीटी की नज़र आ रही है। बाकी अब फटाफट हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो अपने प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखा था। क्वेश्चन ये था कि कौन सा एक ऐसा कंट्री है जो कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का मेंबर नहीं है, तो उसका सही उत्तर है option A, option A Iran. Iran यहाँ पर इसका जीसीसी का मेंबर नहीं है। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।